कि abu dhabi में एक दिव्य और भव्य मंदिर बनकर तैयार हो गया है। कल प्रधानमंत्री मोदी को उसका उद्घाटन करना है। हम लोगों से बातचीत कर रहे थे तो लोग ये कह रहे थे कि देखिए हमारे रामलला का इंतजार समाप्त हुआ, अयोध्या में दिव्य और भव्य राम मंदिर बनकर तैयार हुआ, यहाँ हम लोगों का भी इंतजार समाप्त हो गया है, abu dhabi में भी दिव्य और भव्य मंदिर बन गया है, baps का स्वामी नारायण मंदिर बनकर तैयार हो गया है। कल प्रधानमंत्री मोदी उसका उद्घाटन करेंगे। लेकिन फिलहाल इस वक्त यहाँ पर जो प्रवासी भारतीय मौजूद हैं वो इंतजार कर रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी के मंच पर आने का और उनके संबोधन का।
तो सभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने का इंतजार कर रहे हैं। ये तस्वीरें आपके सामने, और जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंच पर पहुंचेंगे संबोधन भी उनका होगा और बड़ी संख्या में यहाँ पर भारतीय समुदाय के लोग वहाँ पर पहुंचे हुए हैं।
रिश्ते बहुत मजबूत होते जा रहे हैं। ये प्रधानमंत्री मोदी का सातवां दौरा है नलिनी, और सातवें दौरे के दौरान भी प्रधानमंत्री मोदी ने द्विपक्षीय बातचीत यहाँ पर की है। तो हर बार दौरे के दौरान दोनों देशों के बीच में संबंध बहुत मजबूत होते जाते हैं। और प्रधानमंत्री मोदी और uae के राष्ट्रपति जिस कॉमन पॉइंट पर एक जैसा सोचते हैं नलिनी, वो भी समझना होगा कि टूरिज्म से ही देश के डेवलपमेंट को गति दी जा सकती है। यहाँ चाहे हम दुबई की बात करें, abu dhabi की बात करें, पूरे uae में जिस तरीके से टूरिज्म को बढ़ावा दिया गया, कुछ वही व्यवस्था देश में भी लागू करने की कोशिश की जा रही है। प्रधानमंत्री मोदी लगातार वो प्रयास कर रहे हैं कि तीर्थाटन के साथ साथ पर्यटन को भी बढ़ावा दिया जाए। न सिर्फ देश के अलग अलग हिस्सों से लोग तीर्थाटन के लिए जाएं, बल्कि दुनिया के अलग अलग हिस्सों से लोग भारत आएं, बदलते हुए भारत की तस्वीर देखें। तो आज जाहिर सी बात है कि इस मंच से प्रधानमंत्री मोदी उन प्रवासी भारतीयों को बताने की कोशिश करेंगे कि आप जिस भारत को छोड़कर आए थे वो भारत अब बहुत बदल चुका है। वो भारत दो हज़ार चौदह के बाद बहुत तेज गति के साथ आगे बढ़ रहा है, विकास के नए कीर्तिमान रच रहा है। आज उस भारत में सबके साथ, सबके विकास, सबके विश्वास की बात होती है। जो योजनाएं चलाई जाती हैं उसका आम जनमानस को फायदा मिल पा रहा है। आज उस भारत में दिव्य और भव्य राम मंदिर बनकर तैयार हो गया है। आज उस भारत में कोशिश की जा रही है कि उसकी अर्थव्यवस्था को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना दिया जाए, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी दो हज़ार चौदह में सत्ता संभालने के बाद भारत को दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बना चुके हैं, लेकिन लक्ष्य यही है कि उसे दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाया जाए। तो आज इस मंच से प्रधानमंत्री मोदी इस बात का भी जिक्र करने वाले हैं।
कुछ ही देर बाद प्रधानमंत्री मोदी मंच पर पहुंचेंगे, यहाँ पर भारतवासियों को यहाँ पर संबोधित करेंगे। वहाँ पर जो मौजूद लोग हैं बड़ी संख्या में पीएम मोदी को सुनने के लिए पहुंचे हुए हैं और कुछ ही देर बाद पीएम मोदी भी पहुंचने वाले हैं। uae पहुंच चुके हैं PM Modi. Guard of honour देकर उनका स्वागत किया गया था और उन, उन, उन्होंने कहा था कि लगता है कि मैं अपने घर आया हूं।
मुझे भी ऐसा ही महसूस हो रहा है कि यहाँ पर हिंदुस्तान के हर क्षेत्र की झलक देखने को मिल रही है। यहाँ पर महाराष्ट्र के लोक कलाकार आए हैं, यहाँ पर गुजरात के लोक कलाकार आए हैं, राजस्थान के लोक कलाकार आए हैं। तो भारत के अलग अलग राज्यों की जो संस्कृति है उसके रंग आज यहाँ पर इस स्टेडियम के भीतर देखने को मिले हैं। शेख जायद स्टेडियम के भीतर जो लोग मौजूद हैं वो भी उस रंग को देख पा रहे हैं और प्रधानमंत्री मोदी कुछ ही मिनटों में यहाँ पर पहुंचने वाले हैं मंच पर। उनके सामने भी तमाम प्रस्तुतियाँ होंगी और उनको भी आज abu dhabi में भारत के रंग देखने को मिलेंगे।
तो बिल्कुल अब से कुछ ही देर बाद प्रधानमंत्री मोदी मंच पर होंगे और अपने संबोधन में क्या कुछ बड़ी बातें कहते हैं वो देखना दिलचस्प होगा। आ, लेकिन एक और बड़ी उपलब्धि मोदी सरकार के नाम हम कह सकते हैं, uae में पहला आ, हिंदू मंदिर, भव्य हिंदू मंदिर बनकर तैयार।
हमने मोबाइल की जो एल ई डी लाइट्स हैं वो भी जला ली हैं। मोबाइल की एल ई डी लाइट्स हर तरफ स्टेडियम में इस वक्त जलती हुई दिखाई दे रही हैं। एकदम अलग नज़ारा है, कहीं से ऐसा लग ही नहीं रहा है कि हम देश से बाहर, हिंदुस्तान से बाहर जाकर कहीं पर खड़े हुए हैं। ऐसा लग रहा है कि देश में इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है और इस स्टेडियम के भीतर सारे देशवासी मौजूद हैं। बिल्कुल यहाँ जो लोग मौजूद हैं उनको यही एहसास हो रहा है कि यहाँ एक मिनी इंडिया बस रहा है इस वक्त इस स्टेडियम के भीतर। अगर आप बहुत संक्षेप में समझे इसको तो मिनी इंडिया की झलक हमको देखने को मिल रही है। और प्रधानमंत्री मोदी इस वक्त मंच पर आ गए हैं, हाथ हिलाकर वो आ, लोगों का अभिवादन भी स्वीकार कर रहे हैं। नलिनी, आप भी वो तस्वीरें देख पा रही होंगी और मेरे सामने जो बड़ी सी स्क्रीन लगी है उस पर मैं भी देख पा रहा हूँ। प्रधानमंत्री मोदी इस वक्त हाथ हिलाकर शेख जायद स्टेडियम के भीतर मौजूद तमाम लोगों का अभिवादन स्वीकार करते हुए, उनका अभिनंदन स्वीकार करते हुए, और इस मंच से प्रधानमंत्री मोदी एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों का प्रतिनिधित्व भी कर रहे हैं, उनका संदेश भी लेकर आए हैं। बदलते भारत की तस्वीर भी आज यहाँ पर शेख जायद स्टेडियम में मौजूद लोगों के सामने वो प्रस्तुत करने वाले हैं। लेकिन पीएम मोदी के चेहरे का भाव देखिए आप, जिस बात का जिक्र अभी थोड़ी देर पहले आप कर रही थी कि उनको भी यहाँ पर भारत की झलक देखने को मिलेगी, तो उनके चेहरे पर वो भाव देखने को मिल रहे हैं। बी ए पी एस स्वामीनारायण मंदिर के तमाम संत महंत भी यहाँ पर मौजूद हैं। आप उनको अग्रिम पंक्ति में बैठे हुए देख पाएंगे, क्योंकि मंच के ठीक सामने जो अरेंजमेंट किया गया है, वी वी आई पी मेहमानों के बैठने का अरेंजमेंट किया गया है। बाकी स्टेडियम की कुर्सियों पर उन लोगों को आने दिया गया है जिनको पास अलॉट किया गया था। और प्रधानमंत्री मोदी इस वक्त मंच पर मौजूद हैं और uae का इस वक्त नेशनल एंथम चल रहा है, वो सुनते हैं।
तो uae में प्रधानमंत्री मोदी, सातवां ये दौरा पीएम मोदी का, भव्य स्वागत पीएम मोदी का यहां पर हुआ। अहलन मोदी मतलब हेलो मोदी कार्यक्रम इसे नाम दिया गया है, वसुधैव कुटुंबकम, जी हाँ। और पीएम मोदी abu dhabi में देश के पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन करेंगे। खाड़ी देशों में गूंज रहा है मोदी मोदी का नाम। अयोध्या में राम मंदिर के भव्य निर्माण के बाद अब abu dhabi में नारायण मंदिर का निर्माण यहाँ पर हो चुका है। उद्घाटन करने के लिए पीएम मोदी पहुंचे हुए। देखिए कितनी बड़ी संख्या में भारतीय समुदाय के लोग आपको नजर आएंगे इस विशाल का स्टेडियम में। जगह नहीं है पैर रखने के लिए, इतनी बड़ी संख्या में लोग वहां पर पहुंचे हुए हैं। मंदिर काफी खास है, बी ए पी एस हिंदू मंदिर abu dhabi में कई विशेषताएं हैं। बारह पिरामिड की आकृति के यहाँ पर सात शिखर, दो गुंबद, मंदिर की ऊंचाई करीब एक सौ अस्सी फीट रहने वाली है। मंदिर की लंबाई रहेगी दो सौ बासठ फीट। ये मंदिर की खासियत हम आपको बता रहे हैं। चौड़ाई होगी एक सौ आठ फीट।
भव्य विशालकाय मंदिर सत्ताईस एकड़ में बना हुआ, उन्नीस सौ संतानवे में इसकी परिकल्पना की गई थी और अब वो दिन आ गया है जब इस मंदिर का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी अपने हाथों से करेंगे।
I request you all to please be upstanding for the national anthems.
Modi, Modi, Modi.
नमस्कार, नमस्कार। आप लोग uae के कोने कोने से आए हैं और भारत के भी अलग अलग राज्यों से आए हैं, लेकिन सबके दिल जुड़े हुए हैं। इस ऐतिहासिक स्टेडियम में हर धड़कन कह रही है, भारत uae दोस्ती जिंदाबाद। हर सांस कह रही है, भारत uae दोस्ती जिंदाबाद। हर आवाज कह रही है, भारत uae बस इस पल को जी लेना है, जी भर करके जी लेना है। आज वो यादें बटोर लेनी है जो जीवन भर आपके साथ रहने वाली, जो यादें जीवन भर मेरे साथ भी रहने वाली। मेरे भाई और बहनों, मैं आज अपने परिवार के सदस्यों से मिलने आया हूं। समंदर पार जिस देश की मिट्टी में आपने जन्म लिया, मैं उस मिट्टी की खुशबू आपके लिए लेकर आया हूं। मैं संदेश लेकर आया हूं आपके एक सौ चालीस करोड़ भारतीय भाई बहनों का, और ये संदेश है कि भारत को आप पर गर्व है, आप देश का गौरव है। Bharat is proud of you. Bharatam निगंडै अर्थ अभिमानिकुन्नो उंगलई पार्थो भारतम पेरुमई पड़गिरदो। ಭಾರತ ನಿಮ್ಮ ಬಗ್ಗೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುತ್ತದೆ. మీపై భారతదేశం గర్విస్తోంది.
एक भारत श्रेष्ठ भारत की सुंदर तस्वीर, आपका ये उत्साह, आपकी ये आवाज आज abu dhabi के आसमान के पार जा रही है। मेरे लिए इतना स्नेह, इतना आशीर्वाद, ये अभिभूत करने वाला है। आप समय निकाल कर यहां आए, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं। साथियों, आज हमारे साथ Minister of Tolerance His Excellency Sheikh Nahyan भी मौजूद है। वो भारतीय समुदाय के अच्छे मित्र और शुभचिंतक है। भारतीय समुदाय के प्रति उनका स्नेह सराहनीय है। आज इस शानदार आयोजन के लिए मैं अपने brother His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed ji का भी आभार व्यक्त करता हूं। गर्मजोशी भरा ये समारोह उनके सहयोग के बिना संभव नहीं था। उनकी आत्मीयता, मेरे प्रति उनका अपनत्व मेरी बहुत बड़ी पूंजी है। मुझे दो हज़ार पंद्रह की अपनी वो पहली यात्रा याद है, तब मुझे केंद्र सरकार में आए बहुत अरसा नहीं बीता था। तीन दशक के बाद किसी भारतीय पीएम की ये पहली uae यात्रा थी।
डिप्लोमेसी की दुनिया भी मेरे लिए नई थी। तब एयरपोर्ट पर मेरा स्वागत करने के लिए तब के क्राउन प्रिंस और आज के प्रेसिडेंट अपने पांच भाइयों के साथ एयरपोर्ट आए थे। वो गर्मजोशी, उन सभी की आंखों में वो चमक मैं कभी भी भूल नहीं सकता। उस पहली मुलाकात में ही मुझे ऐसा लगा जैसे मैं किसी अपने करीबी के घर आया हूं। वो भी एक परिवार की तरह मेरा सत्कार कर रहे थे। लेकिन साथियों, वो सत्कार सिर्फ मेरा नहीं था, सत्कार, वो स्वागत एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों का था। वो सत्कार यहां uae में रहने वाले प्रत्येक भारतीय का था। साथियों, एक वो दिन था और एक आज का ये दिन है। दस वर्षों में ये uae की मेरी सातवीं यात्रा है। ब्रदर शेख Mohamed bin Zayed आज भी मुझे एयरपोर्ट पर रिसीव करने आए थे। उनकी गर्मजोशी वही थी, उनका अपनापन वही था और यही बात उन्हें खास बना देती है। साथियों, मुझे खुशी है कि हमें भी चार बार भारत में उनका स्वागत करने का अवसर मिला है।
कुछ दिन पहले ही वो गुजरात आए थे, तब वहां लाखों लोग उनका आभार व्यक्त करने के लिए सड़क के दोनों तरफ जमा हो गए। आप जानते हैं ये आभार किस लिए? आभार इसलिए क्योंकि वो जिस तरह uae में आप सभी का ध्यान रख रहे हैं, वो जिस तरह आपके हितों की चिंता करते हैं, वैसा कम ही देखने को मिलता है। इसलिए उन्हें धन्यवाद बोलने के लिए वो सारे लोग घरों से बाहर निकल आए। साथियों, ये भी मेरा सौभाग्य है कि uae ने मुझे अपने highest civilian award the Order of Zayed इससे सम्मानित किया है। ये सम्मान भी सिर्फ मेरा नहीं है, बल्कि करोड़ों भारतवासियों का सम्मान है, आप सभी का सम्मान है। मैं जब भी मेरे ब्रदर शेख मोहम्मद बिन जायद से मिलता हूं तो वो आप सभी भारतीयों की बहुत प्रशंसा करते हैं। वो uae के विकास में आपकी भूमिका की तारीफ करते हैं। इस जायद स्टेडियम से भी भारतीयों के पसीने की खुशबू आती है। मुझे खुशी है कि हमारे अमीरात के साथियों ने भारतीयों को अपने दिल में जगह दी है, अपने सुख दुख का साझेदार बनाया है। समय के साथ ये रिश्ता दिनों दिन और मजबूत होता जा रहा है और इसमें भी ब्रदर शेख मोहम्मद बिन जायद की बड़ी भूमिका है। आपके प्रति वो कितनी संवेदनशीलता से भरे हुए हैं, वो मुझे कोविड के दौरान भी दिखा।
तब मैंने उन्हें कहा था कि हम भारतीयों को वापस लाने की व्यवस्था कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने मुझे बोल दिया कि मैं बिल्कुल चिंता न करूं। उन्होंने यहां भारतीयों के इलाज के लिए, वैक्सीनेशन के लिए हर तरह के इंतजाम किए। उनके यहां रहते मुझे वाकई कोई चिंता करनी भी नहीं पड़ी। मैं आप सबके प्रति उनका ये असीम प्रेम हर पल अनुभवता हूं। और इतना ही नहीं, जब साल दो हज़ार पंद्रह में उनके सामने आप सबकी ओर से यहां abu dhabi में एक मंदिर का प्रस्ताव रखा, तो वो तुरंत एक पल भी गंवाए बिना उन्होंने हाँ कह दिया। और उन्होंने यहां तक कह दिया, जिस जमीन पे तुम लकीर खींच लोगे वो मैं दे दूंगा। और अब abu dhabi में ये भव्य दिव्य मंदिर के लोकार्पण का ऐतिहासिक समय आ गया है। साथियों, भारत uae की दोस्ती जितनी जमीन पर मजबूत है, उतना ही उसका परचम अंतरिक्ष में भी लहरा रहा है। मैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में छह महीने बिताने वाले पहले अमीरात के एस्ट्रोनॉट सुल्तान अल नयादी को भारत की तरफ से बधाई देता हूं। उन्होंने इंटरनेशनल योगा डे और इंडिपेंडेंस डे पर भारत को स्पेस से शुभकामनाएं भेजी, इसके लिए भी मैं उन्हें धन्यवाद देता हूं। साथियों, आज इक्कीसवीं सदी के इस तीसरे दशक में भारत और uae का रिश्ता एक अभूतपूर्व ऊंचाई पर पहुंच रहा है। हम एक दूसरे की प्रोग्रेस में पार्टनर हैं। हमारा रिश्ता टैलेंट का है, इनोवेशन का है, कल्चर का है। बीते समय में हमने हर दिशा में अपने संबंधों को नई ऊर्जा दी है। हम दो दोनों देश साथ मिलकर चले हैं, साथ मिलकर आगे बढ़े। आज uae भारत का तीसरा बड़ा ट्रेड पार्टनर है। आज uae सातवां बड़ा इन्वेस्टर है। हम दोनों देश ईज ऑफ लिविंग और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस दोनों में बहुत अधिक सहयोग कर रहे हैं। आज भी हमारे बीच जो समझौते हुए हैं वो इसी कमिटमेंट को आगे बढ़ा रहे हैं। हम अपने फाइनेंशियल सिस्टम को इंटीग्रेट कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के क्षेत्र में भी भारत और uae की पार्टनरशिप लगातार मजबूत हो रही है। साथियों, कम्युनिटी और कल्चर के संबंधों के मामले में तो भारत uae ने जो हासिल किया है वो दुनिया के लिए एक मॉडल है। भाषाओं के स्तर पर दोनों देशों में कितनी नजदीकी है, ये भी मैं अपने अमीरात के साथियों को जरूर बताना चाहता हूं। मैं अरबी में कुछ वाक्य बोलने का प्रयास कर रहा हूं। अल हिंद बल इमारात बी कलम अल जमान वल किताब अदुनिया नकुत्व हिसाब अली मुस्तकलब अब्दुल व सदा का बईना अल हिंद वल इमारत हिया सर्वतना अल मुस्तराका फिल हकीका नहनु फी बदैया साइद अली मुस्त कबल जैदा। मैंने अरबी में बोलने की कोशिश की है, अगर उच्चारण में कुछ गलती हो तो मैं अपने uae के साथियों से माफी जरूर मांगूंगा। और जिन्हें समझ नहीं आया कि मैंने क्या कहा है, उन्हें मैं इसका अर्थ भी समझा रहा हूं। जो मैंने अरबी में कहा उसका अर्थ है भारत और uae वक्त की कलम से दुनिया की किताब पर एक बेहतर भाग्य का हिसाब लिख रहे हैं। भारत और uae की दोस्ती हमारी साझा दौलत है। हकीकत में हम अच्छे भविष्य की बेहतरीन शुरुआत कर रहे हैं। अब आप सोचिए, कलम, किताब, दुनिया, हिसाब, जमीन, ये हिंदुस्तान में कितनी सहजता से बोले जाने वाले शब्द हैं और ये शब्द वहां कैसे पहुंचे हैं? यहां गल्फ के इस क्षेत्र से हम दोनों देशों का नाता सैकड़ों हजारों वर्ष का, और भारत की कामना है कि ये ऐसे ही दिनों दिन और मजबूत होता रहे। साथियों, मुझे बताया गया कि यहां स्टेडियम में इस वक्त सैकड़ों की संख्या में स्टूडेंट्स भी आए हैं। आज uae में मौजूद भारतीय स्कूलों में ऐसे सवा लाख से अधिक स्टूडेंट पढ़ रहे हैं। ये युवा साथी भारत uae की समृद्धि के सारथी बनने जा रहे हैं। Brother his highness Sheikh Mohammed bin Zayed के सपोर्ट से पिछले महीने ही आई I T Delhi के abu dhabi campus में मास्टर्स कोर्स शुरू हुआ है।
दुबई में नया Central Board of Secondary Education C B S E का ऑफिस भी जल्द ही खुलने वाला है। मुझे विश्वास है कि ये संस्थान यहां भारतीय कम्युनिटी को बेस्ट एजुकेशन देने में और मदद करेंगे। साथियों, आज एक एक भारतीय का लक्ष्य ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का है। दुनिया का वो देश जिसकी अर्थव्यवस्था बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है, वो देश कौन सा है? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जो स्मार्टफोन डेटा कंज्यूम करने में नंबर वन है? दुनिया का वो देश कौन सा है जो ग्लोबल फिनटेक एडॉप्शन रेट में नंबर वन है? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जहां सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन होता है? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जहां इंटरनेट यूजर्स के मामले में नंबर दो पर है? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैन्युफैक्चरर है? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जहां दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जो अपने पहले ही प्रयास में मंगल तक पहुंच गया? हमारा भारत। दुनिया का वो देश कौन सा है जिसने चंद्रमा के साउथ पोल पर अपना झंडा गाड़ दिया है?
हमारा भारत दुनिया का वो कौन सा देश है जो एक बार में सौ सौ सैटेलाइट भेजने का रिकॉर्ड बना रहा है? हमारा भारत दुनिया का वो कौन सा देश है जिसने अपने दम पर फाइव जी टेक्नोलॉजी विकसित करके सबसे तेज रोल आउट किया है? हमारा भारत। साथियों, भारत की उपलब्धि हर भारतीय की उपलब्धि है। सिर्फ दस साल में भारत दुनिया की ग्यारहवें नंबर की इकोनॉमी से पांचवें नंबर की इकोनॉमी बन गया है। और आप जानते हैं, मुझे हर भारतीय के सामर्थ्य पर कितना ज्यादा भरोसा है। इसी भरोसे के दम पर मोदी ने एक गारंटी भी दी है। मोदी की गारंटी आप जानते हैं? मोदी ने अपने तीसरे टर्म में मोदी ने अपने तीसरे टर्म में भारत को तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनाने की गारंटी दी है। और मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी। हमारी सरकार लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए, उनकी परेशानियां कम करने के लिए लगातार काम कर रही है। हमने चार करोड़ से ज्यादा परिवारों को पक्का घर बनाकर दिया है।
हमने दस करोड़ से ज्यादा परिवारों को नल से जल का कनेक्शन दिया है। हमने पचास करोड़ से ज्यादा लोगों को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ा है। हमने पचास करोड़ से ज्यादा लोगों को पांच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा दी है। गांव देहात के लोगों को इलाज में दिक्कत ना हो, इसके लिए हमने डेढ़ लाख से ज्यादा आयुष्मान आरोग्य मंदिर बनवाए हैं। साथियों, आप में से जो लोग बीते दिनों भारत गए, वो जानते हैं कि आज भारत में कितनी तेजी से बदलाव आ रहा है। आज भारत एक से बढ़कर एक आधुनिक एक्सप्रेसवे बना रहा है। आज भारत एक से बढ़कर एक नए एयरपोर्ट बनवा रहा है। आज भारत एक से बढ़कर एक नए रेलवे स्टेशन बनवा रहा है। आज भारत की पहचान नए आइडिया, नए इनोवेशंस की वजह से बन रही है। आज भारत की पहचान मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से बन रही है। आज भारत की पहचान एक वाइब्रेंट टूरिज्म डेस्टिनेशन के रूप में बन रही है। आज भारत की पहचान एक बड़ी स्पोर्ट्स पावर के रूप में बन रही है। और आपको सुनकर गर्व होता है, जरूर होता होगा, होता है ना? साथियों, आप सभी भारत में आई डिजिटल क्रांति को जानते हैं। डिजिटल इंडिया की प्रशंसा पूरी दुनिया में हो रही है। इसका लाभ uae में बसे आप सभी साथियों के भी हो, इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं।
हमने uae के साथ अपने रुपे कार्ड स्टैक को शेयर किया है। इससे uae को अपना डोमेस्टिक कार्ड सिस्टम डेवलप करने में मदद मिली है। और जानते हैं, भारत के सहयोग से बने कार्ड सिस्टम का uae ने क्या नाम रखा है? uae ने नाम रखा है जीवन। कितना खूबसूरत नाम दिया है uae ने। साथियों, जल्द ही uae में भी यूपीआई शुरू होने वाला है। इससे uae और भारतीय अकाउंट्स के बीच सीमलेस पेमेंट संभव हो पाएगी। इससे आप भारत में अपने परिवार के लोगों को और आसानी से पैसे भेज पाएंगे। साथियों, भारत के बढ़ते हुए सामर्थ्य ने दुनिया को भी स्थायित्व और समृद्धि की उम्मीद दी है। दुनिया को लगा है कि भारत एक भरोसेमंद ग्लोबल ऑर्डर स्थापित करने में सक्रिय भूमिका निभा सकता है। मुझे खुशी है कि आज भारत और uae मिलकर दुनिया के इस भरोसे को मजबूत कर रहे हैं। आप सभी ने भी देखा कि भारत ने एक बहुत ही सफल जी ट्वेंटी सम्मेलन आयोजित किया है। इसमें भी हमने uae को एक पार्टनर के रूप में आमंत्रित किया। ऐसे प्रयासों से हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप भी नई बुलंदी की तरफ बढ़ रही है। आज भारत को दुनिया एक विश्व बंधु के रूप में देख रही है। आज दुनिया के हर बड़े मंच पर भारत की आवाज सुनी जाती है। कहीं भी संकट आता है तो सबसे पहले पहुंचने वाले देशों में भारत का भी नाम होता है।
आज का मजबूत भारत कदम कदम पर अपने लोगों के साथ खड़ा है। बीते दस वर्षों में आपने देखा है कि जहां भी विदेशों में बसे भारतीयों को समस्या आई, भारत सरकार ने तेजी से एक्शन लिया है। यूक्रेन, सूडान, यमन और दूसरे संकटों के दौरान फंसे हजारों भारतीयों को हम सुरक्षित निकालकर भारत लाए। दुनिया में बसे या दुनिया के अलग हिस्सों में काम कर रहे भारतीयों की मदद के लिए सरकार दिन रात काम कर रही है। साथियों, भारत और uae मिलकर इक्कीसवीं सदी का नया इतिहास लिख रहे हैं और इस इतिहास का बहुत बड़ा आधार आप सभी मेरे साथी हैं। आप यहां जो मेहनत कर रहे हैं उससे भारत को भी ऊर्जा मिल रही है। आप भारत और uae के विकास और दोस्ती को यूं ही मजबूत करते रहें, इसी कामना के साथ इस भव्य स्वागत के लिए फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे साथ बोले, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मेरे और आपके बीच में दूरी बहुत है, इसलिए मैं आपके बीच में आपके दर्शन करने के लिए आने वाला हूं। लेकिन मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप जहां हैं वहीं बैठे रहोगे तो मुझे आपके दर्शन का सौभाग्य अच्छा मिलेगा। तो मेरी मदद करेंगे आप? पक्का करेंगे? भारत माता की, भारत।